हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका FiZiKs Academy में। जैसे कि आपको स्क्रीन में दिख ही रहा है, आज हम लोग गुजरात बोर्ड का ये जो पेपर है उसके एमसीक्यू सॉल्व करने वाले हैं। इसमें हम लोग आज सॉल्व करेंगे पहले 10 एमसीक्यू। टोटल कितने को एमसीक्यू है इस पेपर में? 50 एमसीक्यू हैं, उसमें से 10 आज हम लोग सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन है static electricity is produced due to. Static electricity किससे प्रोड्यूस होती है? सबसे पहला ऑप्शन है फ्रिक्शन, दूसरा ऑप्शन है इंडक्शन, तीसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रिक करंट और लास्ट ऑप्शन है बोथ ए एंड बी। तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी किससे प्रोड्यूस होती है? एक तो होती है फ्रिक्शन से और एक होती है इंडक्शन से। जो इलेक्ट्रिक करंट है उससे स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस नहीं होती। यहाँ पे जो वर्ड है स्टैटिक, सबसे पहले तो उसका मतलब क्या होता है? स्टैटिक मतलब क्या होता है? वो मतलब ऐसी मोशन नहीं हो रहा। जैसे आप लोगों को ये पता, आ, आप लोगों का फर्स्ट चैप्टर है कौन सा? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, मतलब ऐसे चार्जेस का स्टडी जो कैसे हैं, रेस्ट पे हैं। तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी ये किसके कारण? जैसे फ्रिक्शन मतलब क्या, दो चीज़ों को हम लोग बहुत ज़्यादा घिसेंगे उस पर क्या होगा, फ्रिक्शन के, फ्रिक्शन के वजह से वहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होगा। इंडक्शन में क्या होता है, एक चार्ज होती है, चार्ज बॉडी होता है, दूसरा अनचार्ज बॉडी, उन दोनों को कैसे कनेक्शन में रख देते हैं, उससे क्या होता है, चार्ज का फ्लो होता है। और क्या होता है, चार्ज बेसिकली इसमें क्या करते हैं कि देखो ये कोई चार्ज बॉडी है, ये कोई चार्ज बॉडी है और हम लोग एक अनचार्ज बॉडी, ये कैसा है, न्यूट्रल, ये कैसा है, चार्ज है, ये चार्ज है और ये कैसा है, न्यूट्रल है। जब इस चार्ज बॉडी के बाजू में मैं न्यूट्रल बॉडी लाता हूँ, इस पर क्या होगा, चार्ज का इंडक्शन हो जाएगा। तो इसको क्या बोलते हैं, इंडक्शन। तो ऐसी इलेक्ट्रिसिटी जिससे प्रोड्यूस हो उसको बोलते हैं इंडक्-, इंड्यूस्ड इलेक्ट्रिसिटी। तो स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी दो, दो वजह से हो, दो फिनोमिना से हो सकती है, एक फ्रिक्शन से और एक इंडक्शन से। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है blank number of electron have equal to 1 coulomb. मतलब नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एक कूलम में कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन जब भी, भी आए कि जब हम लोगों को नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालना है तो सबसे पहले माइंड में क्या आ जाना चाहिए, quantization of charge. Quantization of charge क्या है, Q is equals to N E. ये Q क्या है, यहाँ पे हमें Q क्या दिया गया, 1 coulomb, 1 coulomb of charge. N हमें पता करना है और ई क्या है? ई है चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है? 1.6 point six into ten raised power minus nineteen coulomb. यहाँ से हम लोग एन की वैल्यू पता कर सकते हैं। एन की वैल्यू क्या हो जाएगी? N is equals to one divided by one point six into ten raised power minus nineteen. यहाँ पे क्या है, दोनों कूलम कूलम है तो दोनों का यूनिट कैसा आ जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। ये तो ये क्या हो जाएगा, one divided by one point six into ten raised power minus nineteen. जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आएगा six point two five into ten raised power eighteen. अब ये क्या एक नंबर है तो इसका कोई यूनिट नहीं होगा, तो ये किस ऑप्शन के साथ मैच हो रहा है, ये हो रहा है अपना ऑप्शन, ऑप्शन बी के साथ मैच। तो सही ऑप्शन क्या है इसका, ऑप्शन बी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, तो चार्ज ऑन माइक्रोग्राम। देखो यहाँ पे क्या है, माइक्रोग्राम दिया गया। माइक्रोग्राम जब भी, भी यहाँ पे सिंबल तो किसका बताया गया, एम जी, और आपको पता है एम, एम जी मतलब क्या होता है, मिलीग्राम होता है। यहाँ पे बोला क्या गया, माइक्रोग्राम। अगर माइक्रो बोलना तो कैसे, जैसे म्यू जी बोल सकते हैं। जब माइक मिली हो और इसको ग्राम में कन्वर्ट करना तो अब क्या करते हैं, ten raise to power minus three, और जब माइक्रो हो तब क्या यूज करते हैं, ten raise to power minus six, ये हम लोग यूज करते हैं। यहाँ पे बोला माइक्रो गया और लिखा क्या है, मिली, तो इस चीज़ों का आप लोग ध्यान रखेंगे। ओके, तो charge, the charge on one microgram electron will be, मतलब वन माइक्रोग्राम ऑफ इलेक्ट्रॉन है और उस पर हमें बताना है कि कितना चार्ज होगा। सबसे पहले तो इलेक्ट्रॉन का मास कितना होता है, इलेक्ट्रॉन का मास होता है ten nine point one one into ten raised power minus thirty one K G. जब इतना मास होता है तब इलेक्ट्रॉन पर हम लोग चार्ज कितना लेते हैं, one point six into ten raised power minus nineteen coulomb. अब हमें पूछा क्या गया कि वन माइक्रोग्राम। अब देखो इसको सबसे पहले हमें किस में कन्वर्ट करना है, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन का मास है वो किसमें, केजी में, तो इस मास को हमें किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, केजी में। देखो माइक्रोग्राम, तो सबसे पहले ten raised power minus six, ये किस पे हो गया, ग्राम में चेंज हो गया। अब इसको किसको, इसको किसमें चेंज करना पड़ेगा, किलोग्राम में, तो ten raised power minus three, क्योंकि हमें पता है जब ग्राम टू किलोग्राम करेंगे चेंज तो तब क्या multiply ten raised to power minus three, तो कितना हो जाएगा ten raised power minus nine K G, इतना अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन हमारे पास है। तो हमें क्या पूछा है, ten raised power minus nine K G इतना अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन है तो उस पर चार्ज कितना होगा, तो वो चार्ज कितना होगा, Q is equals to nine ten raised power minus nine into charge on electron one point six into ten raised power minus nineteen divided by divided by the mass of electron that is nine point one one into ten raised power minus thirty one. ये भी किसमें होता है, केजी में, ये भी किसमें, केजी में, और ये किसमें, कूलम में। अब इसको सॉल्व करेंगे जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमें Q क्या मिलेगा, जो हमें Q मिलेगा वो होगा one seventy six into ten raise power zero coulomb. यहाँ पे क्या हम लोग फाइंड करें, चार्ज फाइंड करेंगे, तो इसका यूनिट क्या होगा, कूलम। ये किस ऑप्शन के साथ मैच हो रहा है, ये हो रहा है ऑप्शन बी के साथ मैच। तो इस, इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये थर्ड क्वेश्चन और ये फोर्थ, बीच में एक क्वेश्चन मिस हो गया। तो देखो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, मैं आपको यहीं पे बता दूं। देखो फोर्थ क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, फोर्थ क्वेश्चन बेस्ड था कूलम्स लॉ के ऊपर। कूलम्स लॉ क्या होता है, K is equal to Q one Q two divide by R square, ये होता है अपना कूलम्स लॉ। अब मैं आर को ऊपर लेके जाऊं तो ये कैसे लिख सकता हूँ, K Q one Q two R minus two, यहाँ पे प्लस है, ऊपर चले जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो हमें क्या क्वेश्चन में दिया गया था, ऐसा एक्सप्रेशन दिया गया था और यहाँ पे लिखा था F is equals to K Q one Q two और यहाँ पे लिख दिया गया था एन, और हमें पूछा गया था कि एन की वैल्यू क्या होगी। ऑप्शन था वन टू ऐसे माइनस टू। तो जो एन का वैल्यू होगा, अगर हम लोग इस इक्वेशन के साथ कंपेयर करें तो एन का वैल्यू क्या होगा, माइनस टू। तो यही फोर्थ क्वेश्चन था जो बीच में मिस हो गया, और उसमें ऑप्शन कौन सा था, ऑप्शन डी ऑप्शन था, ऑप्शन डी उसमें करेक्ट आंसर था। चलिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, if two, if two opposite electric charges having same magnitude, charges कैसे हैं, अपोजिट है, मतलब एक प्लस होगा तो दूसरा क्या होगा, नेगेटिव होगा। दोनों का मैग्नीट्यूड कैसे है, सेम है, मतलब Q one is equals to Q two is equals to Q. Magnitude की बात कर, हम लोग यहाँ पे साइन कंसिडर नहीं कर ले, इसलिए दोनों का हम लोग मैग्नीट्यूड क्या मान लेंगे, क्यू मान रहे हैं। Are ten centimetre away from each other, R कितना गया है, दिया गया है टेन सेंटीमीटर। अब आर टेन सेंटीमीटर इसको कन्वर्ट करेंगे मीटर में तो क्या हो जाएगा, ten into ten raised power minus two metre. ये होगा आर, मतलब दोनों के बीच में डिस्टेंस, ये है क्यू वन और ये है क्यू टू, ये टेन सेंटीमीटर दोनों के बीच में distance away from each other. They experience 0.9 newton attractive force. अब यहाँ पे कैसे दोनों चार्ज कैसे अपोजिट है, तो दोनों चार्ज अपोजिट है तो फोर्स ऑब्वियसली कौन सा होगा, अट्रैक्टिव। एफ कितना दिया गया है, 0.9 न्यूटन, इतना हमें फोर्स दिया गया। Then the magnitude of electric charges will be, हमें क्या पता करना है इलेक्ट्रिक चार्जेस का मैग्नीट्यूड कितना, मतलब हमें बेसिकली क्यू फाइंड करना है। तो ये कैसे करेंगे, हमारे पास क्या है, कूलम्स लॉ है, कूलम्स लॉ है। कूलम्स लॉ क्या कहता है? F is equals to K Q one Q two divide by R square. F पता है हमें, के कांस्टेंट है वो भी पता है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कुछ मेंशन नहीं किया तो हम लोग किसमें मानेंगे, वैक्यूम में मानेंगे, मतलब एप्सिलॉन नॉट ही लेंगे। तो इसका वैल्यू जो होता है nine into ten power nine ही कंसिडर करेंगे। अब क्यू वन क्यू टू दोनों सेम है तो इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ क्यू स्क्वायर और आर हमें पता है, तो इस एक्सप्रेशन को मैं कैसे लिख सकता हूँ, K Q square divide by R square. अब के की वैल्यू हमें पता है, के की वैल्यू क्या होता है ten nine into ten raise power nine into Q square तो हमें पता करना है, डिवाइडेड बाई आर कितना है, आर है, इसको मैं लिख सकता हूँ ten raise power minus one metre, ten raise power minus one metre का स्क्वायर। अब एफ हमें दिया गया कितना, एफ दिया गया zero point nine newton is equals to nine into ten raise power nine into Q square divided by, अब इसको कैसे लिख सकते हैं, ten raise to power minus two लिख सकता हूँ, ये टू इधर चला गया तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ten raise power minus two. अब क्यू को सब्जेक्ट बना के, क्यू स्क्वायर को सब्जेक्ट बना के हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं zero point nine into ten raise power minus two divided by, यहाँ पे कैसे मल्टीप्लाई में तो नीचे चले जाएगा तो डिवाइड में होगा, तो nine into ten raise power nine. अब इसको सॉल्व करें हम आगे तो इसको लिख सकता हूँ nine into ten raise power minus three divided by nine into ten raise power nine. ये नाइन से नाइन कैंसिल हो जाएगा, ये ten, ten raise power nine ऊपर जाएगा तो कैसा हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, तो Q square is equal to हो जाएगा ten raise to power minus twelve. अब यहाँ पे क्या है, क्यू स्क्वायर हमें किसकी वैल्यू चाहिए, क्यू की, तो क्यू की वैल्यू हो जाएगी plus minus ten raise to power minus six. अब ten raise to power minus six ऐसा कुछ ऑप्शन दिया नहीं गया, तो ये कैसा है, ten raise to power minus six मतलब माइक्रो कूलम, तो इसको कह सकता हूँ वन माइक्रो कूलम प्लस माइनस, एक पॉजिटिव होगा और एक नेगेटिव होगा, क्योंकि यहाँ पे कैसे है अपोजिट चार्जेस और दोनों के बीच में फोर्सेस कैसा है, अट्रैक्टिव है। तो इसमें ऑप्शन कौन सा होगा, option C is the correct answer. क्या था, वन माइक्रो कूलम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, the radius of a conducting sphere the radius of a spherical conducting spherical shell is ten M M, ten M M मतलब आर दिया गया है टेन एम एम। अब इसको कन्वर्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ten raise to power minus three metre. ये क्या है, हमें रेडियस दिया है कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल का। A charge hundred microcoulomb is spread on it, मतलब ये स्फेरिकल शेल है, इसके ऊपर हंड्रेड माइक्रोकूलम चार्ज स्प्रेड है, मतलब ऐसे ऊपर।
The force acting on a charge कितना 10 microcoulomb placed at its centre is, मतलब यहाँ पे सेंटर पे कितना चार्ज है, 10 माइक्रोकूलम चार्ज दिया गया। ये रेडियस कितना है, ten raised power minus two metre. इतना रेडियस दिया गया है, एक चार्ज यहाँ पे सेंटर पे और ये 100 माइक्रोकूलम सरफेस पे स्प्रेड है। तो मुझे बताइए, आप लोगों ने गॉस लॉ भी पढ़ लिया होगा, तो उसमें एक आता है कि आ, उसके एप्लीकेशन में स्पेरिकल सेल की वजह से हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करते हैं। एक कैलकुलेट करते हैं सरफेस पे, एक आउटसाइड द सरफेस और एक इनसाइड द सरफेस। उसमें एक चीज़ आती है कि जो आ, जब इलेक्ट्रिक ये चार्जेस, जब चार्जेस ऐसे स्फीयर के सरफेस पे स्प्रेड हो तो इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर कितना आता है, जीरो। मतलब 100 माइक्रोकूलम के कारण इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, जीरो। इतना क्लियर है। और हमें ये भी पता है कि कोई चार्ज Q1 है, मान लो यहाँ पे है, उसकी कुछ बाउंड्री है, मतलब उसके कुछ अराउंड एक फील्ड जनरेट करता है, उस फील्ड को हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड। अगर मान लो कि कोई टेस्ट चार्ज Q नॉट यहाँ पे इसके फील्ड में आया, जब इसके फील्ड में आया तभी तो उसको कुछ फोर्स लगेगा ना। जब उसके इलेक्ट्रिक फील्ड में आया, जब उसके फील्ड में आया तब उस पर कुछ फोर्स लगेगा। अगर उसके ऊपर, उसके फील्ड में नहीं आया, बहुत ज़्यादा दूर है, तो उस पर कोई फोर्स लगेगा नहीं लगेगा, क्योंकि क्या होता है, F is equals to Q E। क्या होता है, F is equals to Q E। अब यहाँ पे क्या है कि ये जो सर, ये जो चार्ज है सरफेस पे, उसके कारण यहाँ पे अंदर, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, जीरो है ना। तो अगर हम लोग इन दोनों के बीच में फोर्स कंसिडर करें तो क्या होता है, F is equals to Q E, but electric field यहाँ पे क्या है, जीरो है, तो F is equals to Q into zero, तो फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो। हो गया क्लियर। देखो सरफेस पे जब भी चार्ज होता है तो इनसाइड उसके इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, जीरो होता है। और यहाँ पे हमारे पास एक और चार्ज है, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड ही कुछ नहीं है, अगर मान लो कि ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड में कोई चार्ज हम लोगों ने रखा तभी जाके उस पर कुछ फोर्स लगेगा, पर अगर यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे है और मैं यहाँ पे चार्ज रखूँ कोई, तो इसके फील्ड लाइंस यहाँ से पास ही नहीं करे तो उस पर कोई चार्ज, उस पर कोई फोर्स लगेगा नहीं, क्योंकि एफ इज इक्वल टू क्या है, क्यू ई। अब यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड ही जीरो है, इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, इसका मतलब उस पर कोई फोर्स लगेगा नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा, option C is the correct answer for this question. Clear है, क्लियर है इतना?
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Two charge particle of equal charges, यहाँ पे क्या, यहाँ पे भी कैसे हैं चार्जेस, कैसे इक्वल है, आर प्लेस्ड 1 मीटर अपार्ट। तो एक क्यू यहाँ पे ले लेते हैं, एक क्यू यहाँ पे ले लेते हैं, दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, 1 metre. The initial acceleration of each of them is 1 metre per second square. Acceleration दिया गया कितना, 1 metre per second square. If their mass, if their, uh, if their equal mass, if their equal mass is 10 raised to power minus 3 gram, find charge on the, uh, find the charge on each of them. मतलब हमें क्या करना है, दोनों के ऊपर चार्ज कितना होगा वो फाइंड करना गया। देखो बेसिकली हमें इसमें क्या दिया गया, एक्सेलरेशन दिया गया। तो न्यूटन्स सेकंड लॉ क्या है, F is equals to M A, force का यूज होगा यहाँ पे कुछ। देखो ए, दो चार्ज है, दो चार्ज है मतलब दोनों के बीच में अगर 1 मीटर डिस्टेंस पर रहेगा तो उस पर क्या होगा, कुछ फोर्स लगेगा, और हमें एक्सेलरेशन दिया गया है तो ये इससे भी हम लोग एक्सेलरेशन से भी पता कर, हमें, अ, न्यूटन, न्यूटन का जो सेकंड लॉ है वो क्या कहता है, the rate of change of momentum is equals to force. And जो अपना, अ, फर्स्ट लॉ है वो क्या कहता है कि अगर कोई चार्ज का मतलब कोई बॉडी अगर रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगा until and unless it is acted by upon some force. अगर फोर्स लग रहा है मतलब एक्सेलरेशन हो रहा है तो उसका मतलब क्लियर है कि उस पर कोई फोर्स लग ही रहा। तो दोनों फोर्स को हम लोग इक्वल कर सकते हैं, M A is equals to K Q, Q one Q two divide by R square. ये कर सकते हैं हम लोग, हाँ कर सकते हैं, क्योंकि दोनों साइड क्या है, फोर्स है। अब क्या बोला है, देखो इसमें मास कैसे गए, दोनों के मास भी कैसे इक्वल है, कितना है, ten raised power minus three gram. अब मास कैसा है, ग्राम में, ten raised power minus three gram में दिया गया। इसको हम लोग कैसे में चेंज करना पड़ेगा, केजी में चेंज करना है, ten raised power minus six K G हो जाएगा। अब मास को रख दो, ten raised power minus six into acceleration कितना है 1, के की वैल्यू nine into ten raised power nine. अब चार्ज कैसे है, charge if two, uh, if two charge particle of equal charges, दोनों का चार्ज कैसा है, इक्वल है, Q square divided by R कितना है, 1 मीटर, मतलब 1 का स्क्वायर। अब इसको सॉल्व कर लो तो क्यू स्क्वायर क्या हो जाएगा, ten raised power minus six divided by nine divided by ten raised power nine, ठीक है, ten raised power minus six divided by nine into ten raised power nine. अब इस 9 को ऊपर ले जाओ तो क्या हो जाएगा, ten raised power minus fifteen divide by nine. इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ रहा है, Q square is equals to zero point one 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 into ten raised power minus fifteen. अब इसको थोड़ा अरेंज करना पड़ेगा। देखो इसको अरेंज कैसे करेंगे, one point one one into ten raised power minus sixteen, ये क्या है, चार्ज है तो कूलम इसका यूनिट होगा। अब ये क्या है, इसकी किसकी वैल्यू मिली, क्यू स्क्वायर की, तो क्यू की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root One point one into ten raised power, अब यहाँ पे क्या है, सिक्सटीन है, तो इसको डिवाइड करेंगे टू से तो कितना हो जाएगा, माइनस एट कूलम। तो ये हमें मिलेगी वैल्यू किसकी, इलेक्ट सॉरी चार्ज की। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है, ऐसा कोई ऑप्शन है? ऑप्शन ए है ऐसा, option A is the correct answer for this question. Clear है? देखो इसमें दिया क्या गया है, दो चार्ज हैं, एक मीटर अपार्ट दोनों का डिस्टेंस, मतलब दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, वन मीटर। अब हमें यहाँ पे क्या दिया गया, एक्सेलरेशन दी गया और मास का मेंशन है। अब एक्सेलरेशन है तो मतलब क्या होगा, उस पर कोई फोर्स लग रहा हो तभी एक्सेलरेशन होगा, अभी अपने न्यूटन के लॉ के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे फोर्स है, यहाँ पे दो चार्ज है तो दोनों के बीच में फोर्स भी लगेगा, तो दोनों एक्सप्रेशन को हम लोग क्या कर दिया, इक्वल कर दिया। इन दोनों को इक्वल करके हम लोगों को क्या फाइंड करना है, चार्ज फाइंड करना है। तो हम लोग यहाँ से चार्ज मिल गया one point under root one point one into ten power minus eight coulomb, जो कि अपना ऑप्शन ए। क्लियर है? ये वो अपना सेवेंथ क्वेश्चन। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, if the force acting on a point charge, ये चार्ज दिया गया है, placed in a uniform electric field is, मतलब इतना फोर्स लग रहा है का किस पे, ये इस चार्ज पे, then electric field at point is, देखो न्यूटन पर कूलम, मतलब यहाँ पे क्या पूछा गया हमें, इलेक्ट्रिक फील्ड फाइंड करना है। फोर्स दिया गया है और चार्ज दिया गया, हमें फाइंड क्या करना है, इलेक्ट्रिक फील्ड, मतलब तीन टर्म है, force, charge and electric field. अब तीनों के बीच में हमें रिलेशन पता है क्या है, F is equals to Q E. हमें फाइंड क्या करना है, electric field, E is equals to F by Q. तो ये क्या आ जाएगा, न्यूटन बाई कूलम, क्योंकि फोर्स किसमें होता है, फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन और चार्ज का कूलम। तो फोर्स कितना दिया गया, zero point one two eight divided by ये कितना है, charge six point four into ten raised power minus three, ये कूलम और ये न्यूटन। देखो इसके इसको पॉइंट हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, one twenty eight into ten raised power minus three divide by sixty four into ten raised power minus four. यहाँ से भी मैंने पॉइंट हटा और यहाँ से भी पॉइंट हटा। अब सिक्सटी फोर को हम लोग अगर टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी एट ही होगा, तो ये कितना हो जाएगा टू। तो ई हमें मिल जाएगा टू इंटू, देखो यहाँ पे कितना है माइनस फोर, ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा टेन, क्योंकि माइनस थ्री ऑलरेडी है और ऊपर जाएगा तो कितना बचेगा टेन, टेन मतलब इसका पावर बन जाएगा वन, तो ई इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा ट्वेंटी न्यूटन पर कूलम। एकदम इजी, सबसे इजी क्वेश्चन था ये। ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन सी।
20 newton per coulomb. Next question देख लेते हैं। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, unit of line integration of electric field. देखो line integration of electric field मतलब L, line integral of electric field. सबसे पहले हमें पता है इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, V by L, V by L ये हमें पता है। अगर हम लोग स्मॉल चेंज कंसिडर करें तो D V by D L, D V by D L लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग इंटीग्रेट करें तो E dot D L is equals to ये क्या हो जाएगा डी वी, तो ये क्या हो जाएगा V is equals to क्या हो जाएगा E डॉट डी एल। अब ये क्या हो जाएगा लाइन इंटीग्रल है, पर यहाँ पे हमें ऑप्शन यहाँ, यहाँ पे क्या है पोटेंशियल है। अब पोटेंशियल का यूनिट क्या होता है वोल्टेज, यहाँ पे वोल्ट का ऐसे कोई ऑप्शन तो दिया गया नहीं, तो हम लोग कैसे फाइंड करेंगे। हमको पता है पोटेंशियल क्या होता है, potential is equals to work done divide by charge. तो work done W divide by charge. अब वर्क डन क्या होता है, वर्क डन होता है उसका यूनिट क्या होता है जूल, और चार्ज का यूनिट क्या होता है कूलम। तो क्या हो जाएगा जूल पर कूलम। ये क्या होगा, ये हो गया पोटेंशियल का यूनिट। तो इस पोटेंशियल के यूनिट को मैं यहाँ रख सकता हूँ, तो ई डॉट डी एल का यूनिट मैं लिख सकता हूँ जूल पर कूलम। तो कौन सा ऑप्शन है, option B, option B is the correct option for this question. अब अपना लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का देख लेते हैं। देखो इसमें क्या है, the work done by charge Q through displacement. हमें क्या पता करना है, यहाँ पे वर्क डन पता करना है। देखो हमें दिया क्या गया है, work done by the charge Q through displacement. Displacement हमें दिया गया है, डिस्प्लेसमेंट कितना है, delta R is equals to A I cap plus B J cap, ये हमें डिस्प्लेसमेंट दिया गया है। And electric field, in electric field मतलब इस इलेक्ट्रिक फील्ड में वर्क डन, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, E is equals to E one I cap plus E two J cap. ये हमें डिस्प्लेसमेंट और इलेक्ट्रिक फील्ड दिया गया। हमें पता है वर्क डन क्या होता है, वर्क डन क्या होता है, वर्क डन होता है W is equals to F dot delta R, force into displacement. And we also know F is equals to क्या होता है, क्यू ई होता है, F is equals to Q E भी होता है। ये कौन सा है, अपने जब कोई चार्ज हो इलेक्ट्रिक फील्ड में प्लेस करे तो उस पर कितना फोर्स लगता है, F is equals to Q E. तो मैं एफ की जगह ये लिख सकता हूँ Q E dot del R.
डेल्टा आर। अब ये क्या है, डॉट प्रोडक्ट है, ये भी हमें पता क्या था, डॉट प्रोडक्ट था। और क्यू तो क्या है, क्यू तो एक स्केलर क्वांटिटी है, तो इसको हम लोग बाहर लिखते हैं। यहाँ पे क्या है, कैपिटल क्यू था, यहाँ पे हम लोग कैपिटल क्यू लिखते हैं, कैपिटल क्यू। अब इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट मतलब ई डॉट डेल आर, इन दोनों का हम लोग डॉट प्रोडक्ट करें तो क्या हो जाएगा, तो आई के साथ आई और जे के साथ जे, मतलब E one A plus E two B, ये क्या होगा, इसका डॉट प्रोडक्ट होगा। तो मैं वर्क डन कैसे लिख सकता हूँ, Q into E one A plus E two B, charge तो बाहर ही रहेगा, E one A plus E two B, तो ये क्या हो जाएगा, वर्क डन हो जाएगा। ये कौन सा ऑप्शन है, option A, option A is the correct answer for this question. और आगे के भी क्वेश्चन हम लोग इसी तरह सॉल्व करेंगे। Thank you for watching.